નમસ્કાર, આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે education gujarati ચેનલમાં. આજે આપણે ધોરણ આઠમાંના હિન્દી વિષયનો સાતમો પાઠ સોચ અપની અપની, આ પાઠના swadhyay pothiનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આ વીડિયો માધ્યમ શીખવાના છીએ. ચેનલ પર નવા આવ્યો હોય ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ કરો, વીડિયો ગમે તો લાઈક શેર કરી દેજો. पहला प्रश्न, नीचे दिए गए चित्रों के आधार पर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। અહીંયા આપણે ચિત્ર આપ્યા છે એના આધારે પ્રશ્નો ઉત્તર આપવાના છે. પહેલું ચિત્ર છે, दोनों चित्रों में क्या अंतर है? तो उसका उत्तर है, दोनों चित्रों में से एक चित्र गांव का और दूसरा नगर का नगर का है। गांव के चित्र में नदी है, उसके घाटों पर नहाते, कपड़े धोते, पानी भरते और काम करते लोग हैं और गांव में कच्चे घर हैं। लोग मामूली कपड़े पहने हुए हैं, लेकिन गांव में बड़ी शांति का वातावरण है। वहाँ नगर में दूसरा चित्र है, नगर में चौड़ी और दो तरफा सड़कें हैं, पक्के मकान हैं, सड़क पर वाहन चल रहे हैं, वाहनों के कारण शोर है, लोग आधुनिक वेशभूषा में हैं। उतने गांव में दूस-, दूसरा का प्रश्न है तो प्रश्न दूसरा, गांव तथा नगर के जीवन में क्या अंतर है और तुम्हें कौन सा जीवन रुचिकर लगता है और क्यों? गांव में जीवन के साथ की सरलता है, किसी तरह की बनावट और तड़क भड़क नहीं है। लोग शांति से अपने अपने काम करते हैं, नदी कुएं का पानी पीते हैं, वे अपने खेतों में उगाया अनाज तथा ताजी सब्जियां खाते हैं। लोग कच्चे घरों में रहते हैं, पर उनका जीवन प्रकृति के बहुत नज़दीक होता है। नगर के जीवन में तड़क भड़क और बनावट अधिक होती है। लोग आधुनिक और फैशनेबल कपड़े पहनते हैं, वे पक्के मकान में रहते हैं, वे नल का पानी पीते हैं और बाजार से अनाज तथा फल सब्जी खरीद कर लाते हैं। नगर की सड़कों पर वाहनों का हमेशा शोर रहता है। लोग दुकानों, बैंकों और दफ्तरों में काम करते हैं। नगर जीवन में शांति नहीं होती। लोगों का जीवन प्रकृति से बहुत दूर होता है। नगर के जीवन में अनेक दोष है, फिर भी मुझे वहाँ का जीवन पसंद है। यहाँ के लोग शिक्षित और प्रगतिशील होते हैं। नगर में अच्छे स्कूल और कॉलेज होते हैं। इसके कारण मनपसंद शैक्षणिक योग्यता प्राप्त की जा सकती है। उन्नति के जितने अवसर नगर में है उतने गांव में नहीं, इसलिए मुझे नगरीय जीवन की रुचिकर लगता है।
तीसरा प्रश्न, क्या तालाब का जल पीने के योग्य होता है? यदि नहीं तो क्यों? तो उसका उत्तर है, तालाब का जल पीने के लिए योग्य नहीं होता। तालाब चारों ओर से बंद होता है, उसमें चारों ओर से बाहर की धूल मिट्टी मिलती रहती है। पेड़ों के पत्ते गिर कर सड़ते रहते हैं। लोग तालाब में किनारे कपड़े धोते हैं और जानवरों को नहलाते हैं। यह सारी गंदगी तालाब के जल को दूषित कर देती है। यह दूषित दूषित जल पीने से हैजा, हैजिया आदि तरह तरह की जानलेवा बीमारियां हो, होने की पूरी संभावना रहती है। इसीलिए हमें तालाब का जल पीने के योग्य नहीं होता। प्रश्न चौथा है, विज्ञान वरदान या अभिशाप, इस विषय पर संक्षेप में निबंध लिखिए। प्रत्येक वस्तु के दो पहलू होते हैं। एक पहलू उसकी अच्छाइयाँ बताता है, दूसरे में उसकी बुराइयाँ दिखाई जाती है। विज्ञान के भी इस कसौटी पर कसे तो सबसे पहले उसके अच्छे पहलू हमारे सामने आते हैं। विज्ञान ने बिजली की खोज कर मानव जाति पर बड़ा उपकार किया है। ट्यूबलाइट, पंखा, एसी, कूलर, फ्रिज, गीजर, लिफ्ट तथा बिजली से चलने वाली अन्य मशीनों ने विज्ञान की अद्भुत देन है। टेलीफोन और मोबाइल हमें विज्ञान से ही मिलते हैं। डॉक्टरी पेशों के तमाम उपकरण, एलोपैथी दवाइयाँ विज्ञान ने ही हमें दी है। कंप्यूटर देखकर तो विज्ञान ने आज की दुनिया ही बदल डाली है। विज्ञान के कारण आज मनुष्य अंतरिक्ष में पहुंच गया है और चांद की धरती पर उसने कदम रख दिए हैं। विज्ञान ने इन अनमोल वरदानों के कारण मानव आज धरती पर ही स्वर्ग के सुख लूट रहा है। इन सब वैज्ञानिक आविष्कारों के साथ ही विज्ञान ने बंदूक, पिस्तौल, परमाणु बम जैसे हिंसा और विनाशक के साधन भी हमें दिए हैं। विज्ञान के कारण आज जल, थल और वायु प्रदूषण भी बढ़ रहा है। इसमें संदेह नहीं कि वे विज्ञान के अभिशाप है, परंतु विज्ञान के वरदानों की तुलना में उसमें अभिशाप खतरनाक होते होने पर भी कमजोर पड़ जाते हैं। सच तो यह है कि यदि विज्ञान न होता तो मानव जाति आज भी वही जीवन जीती जो आदिकाल में जंगलों में रहने वाले लोग जीते थे। इसलिए हमें विज्ञान के वरदान और आधुनिक विज्ञानों का आभार मानना चाहिए। इनके प्रयत्नों से ही हमें ये विज्ञान सुविधा मिलती है।
पांचवा प्रश्न, कलम या तलवार कौन सी शक्तिशाली? अपने विचार कारण सहित बताइए। तो उसका उत्तर है, कलम लिखने का काम करती है, तलवार युद्ध में काम आती है। कलम के साथ दिमाग की शक्ति जुड़ी है, तलवार के साथ शारीरिक बल जुड़ा है। कलम कविता, कहानी, उपन्यास, जीवन चरित्र आदि लिखती है। तलवार गले काटती है और खून बहाती है। कलम आनंद देती है, उससे समाज सुख शांति का प्रसार होता है। वह लोगों के दिल जीतती है, वह बुरों को अच्छा बनाती है। व्यास, वाल्मीकि, कालिदास, तुलसीदास, रविंद्रनाथ टैगोर, शेक्सपियर आदि कलम के कारण जुड़कर भी, मरकर भी वो भी अमर हो गए। कलम ने कई सिंहासन पलट दिए हैं। तलवार रक्षा का साधन जरूर है, पर उसकी शक्ति कुछ समय तक ही रहती है, जब कलम की शक्ति युग युग तक छाई रहती है। इसीलिए मेरे विचार से तलवार की अपेक्षा में कलम की अधिक शक्तिशाली है। प्रश्न छठवां है, आप क्या बनना चाहेंगे, किसान या सैनिक? इस विषय पर मित्र को संक्षेप में पत्र लिखिए। पत्र में पहले आपको उसका सरनामा लिखना होता है। पंद्रहवा, सुयोग बोखली पूर्व, मुंबई, उसका पिन कोड, डेट। प्रिय मित्र राज, सप्रेम नमस्ते। बहुत दिनों के बाद तुम्हारा पत्र आया। चित्रकला प्रतियोगिता में प्रथम स्थान मिलने पर तुम्हें ढेर सारी बधाई। पत्र के तुमने पूछा है कि किसान या सैनिक बनने के बारे में तुम्हारी पसंद क्या है। बड़ा टेढ़ा सवाल है, क्योंकि हमारे देश में किसान और सैनिक दोनों का महत्व है। यदि सैनिक राष्ट्र का रक्षण करता है, किसान हमारा अन्नदाता है। फिर भी मैं तो किसान बनना ही पसंद करूँगा। हमारे देश की जनसंख्या बढ़ती जा रही है। आज भी हमारे यहाँ बहुत से लोगों को दो वक्त की रोटी नहीं मिलती। आज दाने, अनाज, दाने, मसाले, तेल आदि महंगे हैं। देश में लाखों बच्चे कुपोषण से शिकार हैं, क्योंकि उनके जरूरी आहार नहीं मिलता। इस खाद्य समस्या का हल कृषि के विकास से ही होता है, सकता है। इस प्रकार वर्तमान परिस्थितियों में किसान बनना ही पसंद करूँगा। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित सामग्री के आधार पर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला, अंतरिक्ष की किसी घटना से वैज्ञानिक उत्साहित है? तो उसका उत्तर है, वैज्ञानिक इस घटना से उत्साहित कि अंतरिक्ष में पृथ्वी जैसा एक नया ग्रह जन्म ले रहा है। दूसरा, पृथ्वी जैसा ग्रह बनने के लिए अंतरिक्ष में किस प्रकार की स्थिति होना आवश्यक है? तो उसका उत्तर, पृथ्वी जैसा ग्रह बनने के लिए यह आवश्यक है कि अंतरिक्ष में पानी मौजूद हो, इसके साथ धूल मिट्टी के पत्ते हो, इसी चट्टान, ऐसी चट्टान हो जिसमें पृथ्वी पर ऊपरी पत्ता का निर्माण हो, हुआ हो। तीसरा, सही जोड़ मिलाप कीजिए। पहले में आएगा दूसरा, दूसरे में पांचवा, तीसरे में चौथा, चौथे में पहला और पांचवें में तीसरा। तीसरा प्रश्न है, उपसर्ग लगाकर शब्द पुनः लिखिए। तो पहला होता है भिन्न का विभिन्न, देश का विदेश, पक्का का अधपक्का, गम का गमगीन, राष्ट्र का अंतर्राष्ट्रीय, जन का निर्जीव, बल का निर्बल, समझ का नासमझ होता है, सुविधा का असुविधा, वांछित का अवांछित। प्रश्न चौथा है, प्रत्यय लगाकर शब्द पुनः लिखिए। नियम का नियमित, विदेश का विदेशी, प्रकृति का प्राकृतिक, पुत्र का पुत्री, लापरवाह का लापरवाही, चंचल का चंचलता, यंत्र का यांत्रिक, मानव का मानवता, हंस का हंसी, परिचय का परिचित। प्रश्न पांचवा है, निम्नलिखित वाक्यों में से अव्यय छांट कर लिखिए। उमंग और स्मित घर चले गए तो और हुआ वो अव्यय हुआ। मुझे कैमरा या मोबाइल फोन चाहिए या वाह क्या मैच कैच, वाह कैच के लिए तो वाह हुआ अवयव। चौथा, दुर्योधन तथा कर्ण में गहरी मित्रता थी तथा। पांचवा, वह तेज दौड़ा तो तेज हुआ અવયવ। તો આ હતા પાઠ આપણે સાતમાનું swadhyay pothi સંપૂર્ણ સોલ્યુશન. જોતા રહો education gujarati ચેનલ, શીખતા રહો. થેન્ક યુ, આભાર.